तो बच्चों, अब तक हमने क्या देखा कि कैसे अंग्रेज शासन यहाँ पे आए, इंडिया में आए, किस लिए वो आए थे, व्यापार करने के लिए आए थे, व्यापार करते करते वो कैसे शासक बन गए, ठीक है। अब उनके शासक बनने के बाद इंडिया पे क्या असर पड़ा वो भी हमने देखा। अब जब कोई असर पड़ता है तो उसका कोई ना कोई रिजल्ट वापस सामने आता ही है। अगर किसी के साथ कोई ख़राब होता है तो सामने वाला भी हमेशा बदला लेने के फिराक में रहता ही है। तो जैसे कि हमने लास्ट लास्ट वीडियो में देखा था कि कैसे ब्रिटिश सरकार ने अपनी कूटनीति द्वारा, अपनी राजनीति द्वारा सब भारत राज्य को हर ना अपने वश में कर लिया था, अपने शासन के अंदर कर लिया था। तो उसी उसी का बदले बदले के लिए जो इंडियंस थे उन्होंने revolt किया। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे इंग्लिश education भी चालू हो गया था, दुनिया भर में क्रांतिकारी जग रहे थे, तो इंडिया को भी लगा कि हाँ जब दुनिया कर सकते तो हम क्यों नहीं कर सकते। और उसी के बाद फिर 1857 का साल है जब भारत में पहला क्रांतिकारी, पहला revolt जो हम कहते हैं अंग्रेज़ों के खिलाफ, वो चालू हुआ 1857, ठीक है। ये याद रखना, सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि सबसे पहला revolt सब कब चालू हुआ था अंग्रेज़ों के खिलाफ, तो वो 1857। अब इस અઠ્ઠારસો સત્તાવનમાં ભારતમાં થયેલ સ્વતંત્ર સંગ્રામની ઘટનાઓ રાષ્ટ્રવાદના ઉદયની મહત્વના પરિબળોમાં પ્રથમ ઘટના તરીકે ગણવામાં આવે છે। क्यों प्रथम क्यों? क्योंकि उसके पहले ऐसा कुछ नहीं हुआ था। उसके पहले किसी इंडियंस को पड़ी नहीं थी कि हाँ सब अपने अपने राज्य का देखते रहे, एक इंडिया कि हम सब साथ में, उस उस टाइप ये भावना थी ही नहीं। फिर 1857 के संग्राम के बाद ये भावना सबके अंदर जगने लगी कि नहीं अभी हम सब एक है, हम सब एक मिल के इनसे न झगड़ा करेंगे, इनसे ना झगड़ा करेंगे, इनसे युद्ध करेंगे, ठीक है। तो अब 1857 का revolt हुआ, ठीक है, पर वो क्यों हुआ, उसके कारण क्या थे? तो उसके मुख्य चार कारण थे। तो सबसे पहले देखते हैं हम सामाजिक और धार्मिक कारण। सामाजिक धार्मिक कारण किस प्रकार कि जो इंडियंस को लगता था कि ये जो ब्रिटिशर्स है ये जो अपने जो अंग्रेज की जो नीति है वो यहाँ पे भी चालू कर देंगे, जो हमारा संस्कृति है वो पूरा नष्ट कर देंगे, ये ये हमारा धर्म भ्रष्ट कर देंगे, हमें क्रिश्चियन बना देंगे, हम तो हिंदू है, हम मुस्लिम है, ये हमें ज़बरदस्ती हमें क्रिश्चियन बना देंगे। ये जो रेलवेज जो रखा था इन्होंने, जो इन्होंने ना शिक्षण गुरु शिक्षण का जो ना वो कर दिया था, मना कर दिया था कि नहीं आप इंग्लिश education नहीं होगा, वो गुरु शिष्य वाला नहीं रहेगा परंपरा, वो भी उन्होंने मना कर दिया था। फिर ये लोग जेल में रखते थे, ये लोग ना जो अपने सैनिक थे उनको शिप के अंदर दूसरे देश भेजते थे, तो उस टाइम पे वो भी गुनाह होता था। कोई भी सैनिक अगर जहाज़ पे ना सफ़र करता था तो वो इंडिया में एक अपराध मतलब कि सामाजिक में वो ऐसा नहीं माना जाता था कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, फिर भी ब्रिटिशर्स वो सब करते थे।
તો કંપની સરકાર દ્વારા જે સામાજિક સુધારણાની રીત આપવામાં આવી હતી તેનાથી લોકોમાં એવો ભય પ્રસ્થાપિત થયો કે ભારતના ધર્મ અને સંસ્કૃતિનો નાશ થઈ રહ્યો છે. नाश मतलब कि उन्होंने सती सिस्टम भी बंद कर दिया था। तो सबको लगा कि नहीं, ये तो हमारे सामाजिक, हमारे धर्म के ऊपर चोट है। तो कोई भी इंसान अपने ऊपर चोट महसूस वो कर लेता है, लेकिन अगर कोई इसके धर्म के ऊपर चोट करे तो फिर वो उसे सहा नहीं जाता। ठीक है? फिर दूसरा था आर्थिक कारण। आर्थिक कारण जैसे हमने लास्ट में देखा कि जो बड़े बड़े उद्योग, वो जो ज़मींदार थे, सिर्फ वो ही पैसेदार बने, बाकी जो किसान थे, जो गृह उद्योग था, वो सब नष्ट हो चुका था। तो वो दूसरा कारण था। तीसरा कारण ये सामाजिक आर्थिक कारण, धार्मिक कारण में ये ये देखो, ये लश्कर, जेल, रेलवे, जो मैंने पहले बताया कि ये सब उस टाइम पे इंडिया के अंदर इसको अच्छे दृष्टि से देखा नहीं जाता था, इसको ये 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 गलत माना जाता था उस टाइम पे इंडियन संस्कृति के हिसाब से। फिर भी इन्होंने चालू किया तो इनको लगा कि नहीं, अभी अभी हमें इनके खिलाफ आवाज़ उठानी पड़ेगी। फिर आर्थिक कारण में जैसे कि आपको बताया मैंने कि वो सब उन्होंने लैंडलॉर्ड और जो फार्मर्स थे, लैंडलॉर्ड को और पैसेदार बनाया और जो फार्मर्स थे, जो गृह उद्योग था, उन सबको और नष्ट कर दिया इन्होंने। तो इनकी जो आर्थिक जो नीति इन्होंने सब अपनाई थी, वो ना दीवानी रूल, कलेक्टर कलेक्टर रूल वाला, वो हमने आप बताया था कि ना कलेक्टर जो था, कलेक्टर जो बैटल ऑफ बक्सर के बाद जो इन्होंने चालू किया था कलेक्टर के ना सबको टैक्स देना पड़ेगा, भले कुछ भी हो, भले बारिश हो कि नहीं हो, भले आप आपके खुद के पास खाने का पैसा हो कि नहीं हो, पर आपको टैक्स भरना पड़ेगा। तो उससे फिर वो आर्थिक कारण था एक। फिर राजकीय कारण, राजकीय कारण जैसे कि हमने बताया कि उन्होंने दो पॉलिसी जो अपनी नीति अपनाई थी सब राज्य को अपने अंदर करने की, तो पहले पहले वो सबको सही लगा, लेकिन बाद में आके वो सबको लगा कि नहीं, ये तो हम पे शासन कर रहे हैं, हम पे रूल कर रहे हैं, और वो हर राज्य के अंदरूनी बात के अंदर करते रहे। तो ये तीसरा कारण था राजकीय कारण। उसके बाद उसके तो यही सब कारण थे जो ना ऐसे कहते हैं ना कि जो ना एक सेकंड ना, सॉरी, वो जो अपना वॉल्केनो होता है, जो ना वॉल्केनो पता है ना आप लोगों को, हाँ, तो वो जो है ना ज्वालामुखी, वो एक ही बार में जब अंदर से कितना प्रेशर होता है उसके पास, फिर एक पॉइंट आता है जब उसके पास बहुत सारा प्रेशर हो जाता है, उसके बाद फिर वो फूट जाता है। तो ये सब था, वो सब ज्वालामुखी के रूप में थे कि हाँ ये सब नहीं होना चाहिए, ये सब नहीं होना चाहिए, और ये सब हो रहा था तो वो ज्वालामुखी को और भड़का रहा था। फिर उसके बाद एक ऐसी घटना हुई जिसने फिर ज्वालामुखी को ऐसे बाहर निकाल दिया, जो 1857 का Revolt हुआ, उसको फिर इन्होंने मतलब कि ना मजबूर कर दिया कि नहीं अभी हम Revolt करेंगे। और वो घटना कौन सी थी? वो घटना मंगल पांडे से रिलेटेड थी, ठीक है। तो देखते हैं, તો ઈસ અઠારસો સત્તાવનમાં મહિનાની એકત્રીસમી તારીખે દેશભરમાં એક સાથે ઈસ્ટ ઇન્ડિયા કંપનીની હકુમત સામે સંગ્રામનું આયોજન થયું હતું, ठीक है। किसके सामने? 1857 में सब लोगों ने मिलकर ये ये किया था कि हम थर्टी फर्स्ट में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है कि कब चालू होने वाला था ये, तो ये थर्टी फर्स्ट में 1857 चालू होने वाला था, लेकिन वो किसके खिलाफ? ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ। पर देखते हैं वो हुआ कि नहीं हुआ।
ठीक है, अब इसमें संग्राम में मंगल पांडे के साथ कौन कौन था? नाना साहिब पेशवा थे, ठीक है, बाद कानपुर के, बहादुर शाह जफर दिल्ली के, कुंवर सिंह बिहार के, अवधना नवाब, ठीक है, टाटिया टोपे ये नाना साहिब पेशवा के सेना नायक थे, ठीक है, बाप ना बापूजी अजीमुल्ला खान, ठीक है, ये सब कुछ उस टाइम के नाम जाने थे जिन्होंने सबने एक साथ मिलकर प्लान किया कि हम इकतीस तारीख को एक साथ अलग अलग राज्य से ब्रिटिशर्स के खिलाफ वो करेंगे। अगर आपको आपका अगर बॉडी में एक जगह दुखता है, एक पार्ट में दुखता है तो आप उसको ठीक भी कर सकते हो, पर अगर एक साथ कई पार्ट आपका दुखने लगे तो आप पहले किसको ठीक करोगे? तो यही इनकी योजना थी कि हम एक साथ सब राज्यों में करेंगे जहाँ पे ब्रिटिश का हुकूमत है और हम एक साथ उसको फिर निकाल देंगे, ब्रिटिशर्स एक साथ इतना सारा हमला सहन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, સંગ્રામ માટે પ્રજાને તૈયાર કરવા માટે સૈનિકો માટે પ્રતીક રૂપે રોટી અને પ્રજા માટે કમરના પ્રતીકો ગામડામાં સુધી પહોંચાયા। ठीक है, ये पूछता है, ठीक है, कि ना जो सैनिक के लिए था उनके लिए कौन सा निशान था बनाया था? रोटी। ठीक है, जो रोटी होता था वो उसकी वो सारे सैनिक को पता चल जाता था कि हाँ हमें यहाँ पे ना संग ना रिवॉल्ट करना है, हमें यहाँ पे ना ईस्ट इंडिया कंपनी के सामने लड़ाई करनी है। और जो प्रजा जो प्रजा जो प्रजा है ना इनके साथ में थी, उनके लिए कौन सा चिन्ह था? कमर का। ठीक है, तो ये पूछते हैं कि ना સૈનિકો માટે કઈ ચિહ્ન બનાવવામાં આવેલી, तो रोटी और इसके लिए ना कमर, प्रजा के लिए कमर। ठीक है, अब जो जो मैंने बोला कि वो जो जो एक घटना हुई थी जिसने ज्वालामुखी को पूरा ना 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 वो कर दिया, वो ज्वालामुखी पूरी निकल गई, तो वही का, वो कारण था ये एनफील्ड राइफल। ठीक है, कौन सा? एनफिल्ड राइफल। गुजराती स्टूडेंट्स यहाँ पे स्पेलिंग देख सकते हैं, यहाँ पे फोटो में स्पेलिंग दिया हुआ है एनफील्ड राइफल का, ये इंग्लिश स्टूडेंट के लिए एनफील्ड राइफल। अब इस राइफल में ऐसे क्या था जो ज्वालामुखी को इसने भड़का दिया, तो इस राइफल में था कि इसका जो वो बना था कार्टिज, वो बना था सुअर और गाय के उससे, सुअर और गाय के जो मांस से बना था, और इसको उस टाइम पे मुंह से खोलना पड़ता था ना हमला करने के लिए। तब लेकिन जो मुस्लिम है उसके अंदर जो ना पीक डुक्कर है वो मनाई है और हिंदू में गाय मनाई है, तो इन्होंने लगा कि नहीं ये तो हमारे धर्म को और ख़राब कर देंगे। अब मैंने आपसे कहा था पहले कि कोई भी आदमी अपने ऊपर चोट सह कर सकता है, सहन कर सकता है, लेकिन कोई उसके धर्म के ऊपर चोट करे या कोई ना तीर चलाए तो उसे कभी वो मैं सहन नहीं कर सकता। तो जब यही बात हुई, जब इन्होंने इसका ना विरोध किया कि हम ये राइफल नहीं चलाएंगे, तो ब्रिटिशर्स ने नहीं माने, वो कहे नहीं आपको ये चलाना ही पड़ेगा, चलाना ही पड़ेगा। तो फिर उन्होंने फिर ना एटीन मंगल पांडे ने इसके खिलाफ अपना जंग कह दिया कि हाँ नहीं अभी मैं आपके खिलाफ जंग करूँगा। ठीक है, ये ना नाना साहिब वो ना उसका है कि ब्रह्म ये मंगल पांडे कहाँ जन्म हुआ था उनका? नगवा। ठीक है, तो ये भी पूछते हैं कि उनका जन्म कहाँ हुआ था, तो नगवा गांव में हुआ था उनका जन्म। ठीक है, उसके बाद फिर वो छब्बीस साल के थे जब उन्होंने ना सर पे तिलक लगा के अंग्रेज़ों के सामने ललकारा कि मैदान में आए वो और अंग्रेज सैनिकों ने ललकारा। तो ये भी पूछते हैं कि मंगल पांडे की उम्र उस टाइम पे कितनी थी, तो छब्बीस वर्ष की उम्र थी। सोचो छब्बीस वर्ष की उम्र में वो उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ ऐसा हल्ला बोल दिया था कि नहीं अभी हम अंग्रेज़ों के खिलाफ बोल नहीं करेंगे। फिर उसके बाद जब उनका उन्होंने ब्रिटिश पे ना जो उनका ऑफिसर था जिसने मना किया उसके बाद गोली चलाई पर वो बच गया। तो अब उनका जो वो था वो निष्फल हो गया सब जो उन्होंने प्रयास किया था, तो उनको घेर लिया ब्रिटिशर्स ने। तो उन्होंने सोचा कि नहीं इससे अच्छा मैं मरना ही पसंद करूँगा। तो उन्होंने आत्म बलिदान की कोशिश की थी अपने आप को गोली मार के, लेकिन फिर वो बच गए। उनको तुरंत हॉस्पिटल हॉस्पिटल ले गया गया क्योंकि उनके पास ही सारी इन्फॉर्मेशन थी कि हाँ कहाँ कहाँ पे Revolt होने वाला है, कहाँ कहाँ पे हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ ना युद्ध करने वाले। तो वो हासिल करने के लिए अंग्रेज़ों ने उन्हें बचा के रखा और फिर ना उनको फिर फांसी दे दी, ठीक है। वो देखेंगे वो फांसी कब दी कि ना ये देखो પોતાના રાઇફલની ગોળી છોડીને તે જમીન પર પટકાયો અને તેને તાબડતોડ હોસ્પિટલ લઈ જવાયો, કારણ કે તેની પાસેથી 1857ના સંગ્રામના આયોજનની માહિતી મેળવવાની હતી, ठीक है। आया समझ में। फिर आठवीं अप्रैल, ठीक है, तो कौन सा अभी छः दिन पहले ही वो था जब उनको फांसी चढ़ाई गई थी। तो 18 अप्रैल 1857 को उनको फांसी देने में आया और इस प्रकार वो हमारे प्रथम शहीद बने, शहीद बने प्रथम जो देश के लिए लड़ता है उस और मरता है उसको शहीद कहा जाता है। फिर पूछता है कि सबसे पहला शहीद कौन था अपने भारत देश का, तो सबसे नाम क्या आना चाहिए, मंगल पांडे। वही सबसे पहले शहीद थे जिन्होंने देश के खिलाफ, देश के लिए लड़ते हुए अंग्रेजों के सामने अपनी जान दे दी। उनको आठ अप्रैल को फांसी पर चढ़ा दिया गया, ठीक है। अब ये तो मंगल पांडे था। फिर जैसे मैंने बताया कि हर जगह अलग अलग वो होने वाले थे, अलग अलग है ना Revolt होने वाले थे, एक साथ में वो लोग करने वाले थे। तो जो नाना फडणवीस है, जो मराठा के, जिनके मौत के बाद अंग्रेजों ने जो गंदी राजनीति खेली थी, कौन सी, भागला पारो અને राज करो, उन्होंने फिर नाना फडणवीस के मौत के बाद उन्होंने मराठा के अंदर अंदर ही अंदर एक दूसरे को लड़ाया और फिर उन पर राज किया इन्होंने। तो उसके बाद तो इसलिए वो लोग भी गुस्से में थे कि ब्रिटिशर्स ने हमारे साथ बहुत गंदा किया, तो उन्होंने भी फिर Revolt में हिस्सा लिया। तो देख सकते हो ये गोरखपुर, अयोध्या, सूरत, कर्नाटक, तांजोर सब एक साथ कंपनी के सामने लड़ने के लिए तैयार हुए। देख सक और यही सब वो राज्य थे जहाँ पे ब्रिटिशर्स ने अपनी पॉलिसी, अपनी जो राजनीति थी, जो ना अपने जो शासन को बढ़ाने का जो उन्होंने दो नीतियाँ अपनाई थी ना, सब्सिडरी अलायंस और एनेक्सेशन, खालसा नीति और अपना ना सहकारी योजना। तो वही सभी राज्य जो उनके भोग बने थे, उन्हीं सब राज्य में सबसे पहले ये जो Revolt हुआ चालू हुआ था, ठीक है। अब दिल्ली की बात करें, ठीक है, दिल्ली के अंदर कौन था जिन्होंने इसका ना वो किया था कि हाँ आगे वानी की थी, इसका लीड लिया था, तो वो थे बहादुर शाह जफर। अब फोटो में देखो कितने बूढ़े दिख रहे हैं, उस टाइम पे वो कितने साल के थे, अस्सी साल के थे, ठीक है। और इनकी बेगम थी जीनत महल। तो उन्होंने फिर जो ब्रिटिशर्स के जो वहाँ पे दिल्ली में जो रखा था सब शस्त्र सामान सब, वो उन्होंने ढेर कर दिया। वो उन्होंने ना सब एक ही साथ में इन्होंने ख़राब कर दिया, एक ही साथ में इन्होंने इस पर हमला कर दिया। अब जो अस्सी साल के थे तो उन्होंने पूरे इंडियंस को दिखा दिया कि जब एटी साल के बूढ़े इंसान लड़ सकते हैं तो हम क्यों नहीं लड़ सकते। और फिर ये सब युवा के अंदर सब जोश भर गया। फिर दिल्ली के बाद ही फिर कानपुर में नाना साहिब पेशवा थे, ठीक है। तो कानपुर में कौन था? नाना साहिब पेशवा, याद रखना है आपको, ठीक है। सब पूछते हैं कि दिल्ली में किसके किसके आगेवानी में हुआ था, तो दिल्ली में हुआ था अपना उसके ना, ना सॉरी ना बहादुर शाह जफर, और कानपुर में हुआ था ये नाना साहिब पेशवा, ठीक है। अब इसमें दिया हुआ आठ जून, ठीक है, कोई बुक्स में चार जून दिया हुआ है, कोई बुक में आठ जून दिया हुआ है। पक्का क्वेश्चन में पूछे तो आपको चार जून ही लिखना है, क्यों? क्योंकि हमारे जो शिक्षक है वो Gujarat टेक्स्ट बुक का यू, ना यूज़ करते हैं, तो वो चार जून को ही सही आंसर देंगे, भले आठ जून सही जवाब हो, ठीक है। आपको लिखना चार जून ही है, ठीक है। तो आठ जून को उन्होंने फिर ना ना कानपुर में उन्होंने ना रिवॉल्ट घोषणा कर दी, ठीक है। ये इकतीस मई को चालू होने वाला था, हमने पहले देखा ना, पर देखो इकतीस मई को चालू नहीं हुआ, कहीं पे पहले हो गया, कहीं पे बाद में हो गया। आठ अप्रैल को तो मंगल पांडे को फांसी दे दी दे दी गई, तो मैंने मंगल पांडे ने पहले कर दिया था। तो एक जो ये रिवॉल्ट फेल हुआ इसकी सबसे बड़ी कारण यही थी, ठीक है। वो हम आगे डिस्कस करेंगे, पहले एक बार सब एक एक जगह का बात कर लेते हैं, ठीक है। तो कानपुर में जब इन्होंने ये किया हमला, तो बाईस दिन तक ब्रिटिशर्स ने उनको ना घेर कर दिया था कि कोई भी सामान जो सैनिक थे उनको खाने पीने की सामान चाहिए होती है ना, तो बाईस दिन तक उनके पास सप्लाई नहीं आई थी खाने पीने की। ब्रिटिशर्स ने वो सप्लाई रोक रखी थी, किसी को कोई भी सामान अंदर जाने दे ही नहीं रहा था। उसके बाद फिर अंत में आके इन्होंने ब्रिटिशर्स के सामने समर्पण कर दिया कि अब हम नहीं लड़ पाएंगे, क्योंकि खाने का ही नहीं होगा, ताकत ही नहीं होगी तो लड़ेंगे किससे, ताकत चाहिए ना लड़ने के लिए। और बाईस दिन तक उन्होंने लड़ाई की, बाईस दिन तक उनके पास खाने पीने का कोई सामान नहीं था, जितना था उतना ख़त्म हो गया। फिर उसके बाद फिर लास्ट में उन्होंने आके ये अपना समर्पण कर दिया। फिर दिल्ली, दिल्ली के जो थे ना जहांगीरदार कुंवर सिंह, इनकी कहानी बहुत ही अजब है, बहुत ही इंस्पायरिंग है, ठीक है। તો આ લડાઈમાં તેમને હાથમાં કાંકરામાં ગોળી વાગી અને તેનું ઝેર આખા શરીરમાં પ્રસરી ના જાય તેના માટે પોતે જ પોતાના તલવારથી હાથને કોષ્ઠીમાંથી કાપી ગંગામાં નદીમાં પધરાવી દીધું. બાદમાં બાદમાં આ પીડાથી સહન ન થતાં તે મૃત્યુ પામ્યા. देखो उनको गोली लग गई थी हाथ के अंदर, वो गोली का जहर पूरे बॉडी में फैलना जाए इसलिए उन्होंने खुद ही अपनी हाथ काट दिया था एल्बो से। उन्होंने खुद ही अपनी जो।
ना हाथ था एक, वो काट दिया उन्होंने और रिवर गंगा में उन्होंने इसको ऑफर कर दिया ना, मतलब कि बहा दिया था। तो इतना वो थे कि हाँ कैसे भी करके हमें लड़ना है, हमें लड़ना है, और अपने खुद ही एक हाथ को काट दिया लड़ने के लिए। फिर उसके बाद फिर जब अब हाथ काट दिया था उन्होंने तो पीड़ा तो होगी ना, तो लास्ट में फिर वो भी वीरगति को प्राप्त हो गए, फिर वो भी शहीद हो गए। ठीक है, तो बिहार में कौन थी? राजा कुंवर सिंह जी। ठीक है, कानपुर में नाना साहिब पेशवा, और उनका जो वो था सेना नायक, वो क्या था? तात्या टोपे। ठीक है, और दिल्ली में कौन था अपना? बहादुर शाह जफर। ठीक है, ये नाम याद रखना। ठीक है, मैं वापस कह रहा हूँ एक बार। फिर झांसी, झांसी में कौन? झांसी की रानी। हमने लास्ट में देखा था कि झांसी की रानी ने अपना जो एक बच, वो एडॉप्ट किया था, गोद लिया हुआ बच्चा था, तो ब्रिटिशर्स ने कहा नहीं ये राजा नहीं बन सकता, तो इसके खिलाफ झांसी की रानी ने युद्ध किया था। और अपने जो वो जो झांसी का जो द्वारपाल था उसकी गद्दारी के कारण फिर इनके बीच और ब्रिटिश के बीच बहुत भयंकर युद्ध हुआ था, और फिर ला, लास्ट में फिर ये भी वीरगति को प्राप्त हो गए थे झांसी की रानी। ठीक है, फिर तात्या टोपे, ठीक है, तात्या टोपे जो मैंने कहा कि बाहुर સેનાપતિ તાત્યા ટોપે પણ અંગ્રેજો સામે વીરતાપૂર્વક લડ્યા અને વીરગતિ પામ્યા। तात्या टोपे भी बहुत, उन्होंने सबसे ज़्यादा युद्ध उन्होंने हिस्सा लिया था। उस टाइम पे कोई भी ऐसा कोई भी ऐसा वीर नहीं था, कोई भी ऐसा स्ट्रॉन्ग इंसान नहीं था जिसने इतने सारे युद्ध में पार्ट लिया था जितना तात्या टोपे ने लिया था। तात्या टोपे नाना साहिब पेशवा के ही कमांडर ऑफ आर्मी, मतलब कि सेना नायक थे। तो पूछता है कि तात्या टोपे किसके सेना नायक थे, तो नाना साहिब पेशवा। ठीक है, याद रखना ये सब बातें। ठीक है, फिर आम जो दूसरे दूसरे राज्य थे, देखो अजमेर, नसीराबाद, आबू वगैरह, तथा मध्य में ग्वालियर, मंदसौर, इंदौर और दक्षिण भारत में सतारा, कोल्हापुर, सावंतवाड़ी, हर जगह ये प्रयास हो गया था। मतलब कि ऊपर नॉर्थ इंडिया में भी, साउथ दक्षिण भारत में भी, मध्य भारत में भी, हर भारत के सारे प्रदेश प्रदेशों ने अपने इसके खिलाफ मोर्चा कर दिया था। ठीक है, ये बात हुई इंडिया की। अब बात करते हैं अपने Gujarat में कि अपने Gujarat में संग्राम का क्या हाल था, अपने Gujarat में संग्राम कैसे हुआ। तो 1857 નો સંગ્રામ અને Gujarat. ठीक है, Gujarat માં સંગ્રામનો આરંભ સાતમી લશ્કરી ટુકડીએ જૂન અઠારસો સત્તાવનમાં કર્યો હતો, પરંતુ તેને તરત જ દબાવી આવ્યો હતો। ठीक है, एक छोटी सी टुकड़ी थी सेना की, उन्होंने जुलाई में जो वो है इनके सामने ना ना हथियार ना अंग्रेज़ों के सामने लड़ाई की, और फिर लेकिन वो उनके नंबर बहुत कम था, इसके लिए फिर उनको ना ब्रिटिशर्स ने बहुत जल्दी उनको हरा दिया। ठीक है, पर वो तो भी सिर्फ स्टार्टिंग था, उसके बाद फिर बहुत सारी चीज़ें हुई Gujarat में, एक एक करके हम देखते हैं। ठीक है, देखिए ये गोधरा, दाहोद, झालोद, ठीक है, ये पंचमहाल में દાહોદ, ઝાલોદ અને ગોધરામાં જુલાઈ મહિનાની સંગ્રામનો બનાવો બન્યા હતા। ठीक है, तो देखो इकतीस मई को चालू होना था, पर जुलाई Gujarat में कितना लेट चालू हुआ, जुलाई में चालू हुआ। ठीक है, तो ये कुछ ना कुछ जो दिक्कतें थी इसकी वजह से ब्रिटिशर्स जो थे उन्हें वो आराम से हमें ये जो संग्राम था इसको उन्हें दबा दिया। ठीक है, हम देखते हैं लास्ट में कि कैसे दबाया। पहले बार देखते हैं Gujarat में क्या हुआ। ठीक है, तो Gujarat में ये सब राज्य में चालू, ये सब जो प्रदेश है इसमें चालू हो गया था। अब पंचमहल में जो लगभग एक वर्ष तक चला था, ठीक है, पंचमहल जो जिला है, ठीक है, वहाँ पे एक साल तक, ठीक है, पंचमहल जो है वहाँ पे एक साल तक ये संग्राम चला था। ठीक है, तो पूछते हैं कि कौन से महीने, कौन से ज़िले में एक साल तक, Gujarat के कौन से ज़िले में एक साल तक चला था, तो पंचमहल नाम याद रखना है। ठीक है, फिर ये जो खेड़ा जिला, ठीक है, तो खेड़ा जिले में जो ये जो गणपतदास पटेल है, इन्होंने 2000 लोगों को एकत्रित किया था। ठीक है, कितने लोगों को? 2000 लोगों को, और उनके साथ मिलके इन्होंने ना संग्राम छेड़ दिया था। બે હજાર લોકોને ભેગા કરી અને ખાનપુરના ઠાકોર જીવાભાઈના સાથે સંગ્રામ છેડ્યા હતા। ठीक है, પછી તેઓ અંગ્રેજોના સામે કરવા માલાજી જોશી અને કૃષ્ણદાસ દેવે પણ સાથ આપ્યો। ठीक है, मालाजी जोशी और कृष्णदास देवे, तो इन्होंने भी उनकी हेल्प की थी संग्राम में जुड़ने की। ठीक है, છેવટે ગણપતદાસના સાથીઓ પકડાઈ જતા તેમને સરકારે તોપના ગોળે ચડાવ્યા। लेकिन जो गणपतदास थे वो पकड़े गए और फिर उन्हें जो अंग्रेज सरकार थी उन्होंने उसे तोप के सामने ही बैठा दिया और तोप चला दिया। देखो ये तोप के सामने बैठा दिया और कहाँ गिरे होंगे वो, सोचो कितनी भयंकर मौत दी थी उनको, पर फिर भी वो हंसते हंसते चढ़ गए थे। ठीक है, फिर उसके बाद ये है ઈડર શ્રી સોળા માઇલ દૂર ચાંદુપ ગામના લોકો નાથાજી અને યામનજી ની આગેવાનીમાં શિકારની સંગ્રામમાં જોડાયા। ठीक है, तो ये पूछता है कि ना जो ईडर के जो लोग थे चांदुप, तो वो किसकी लीडरशिप में, किस किसके ना आगेवानी में उन्होंने संग्राम में जोड़े गए थे, तो उसमें क्या नाम लिखना है आपको, नाथाजी। ठीक है, नाथाजी और कौन, यामा, यामाजीनी। ठीक है, तो ये दो नाम, थोड़े थोड़े नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, अगर आप स्कॉलरशिप चाहिए तो कुछ तो याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो ये दो नाम याद है, नाथाजी और यामाजीनी। ये दो जन के आगेवानी में जो चांदुप गांव के लोग थे उन्होंने संग्राम में हिस्सा लिया था। ठीक है, फिर जो ओखा मंदिर है, ठीक है, ओखा मंदिर और बाराडी बच्चे, इन्होंने गांव में ब्रिटिश ने अपनी लश्कर की छावनी रखी थी, अपना जो कैंप बना के रखा था इन्होंने यहाँ पे। तो उस कैंप ने क्या किया, जो बेट द्वारका जो है, ठीक है, बेट द्वारका जो है, उन्होंने वहाँ पे जो वहाँ का जो किला था, ठीक है, कहाँ का, बेट द्वारका जो किला था, तो वहाँ पे उन्होंने जो डोनोवान था, डोनावान जो ब्रिटिश अंग्रेज का उस टाइम पे वहाँ का सेनापति था, उसने उस किले पे हमला बोल दिया। ठीक है, उस किले पे हमला बोल दिया। तो अब उस वहाँ पे जो लोग थे उस किले के अंदर, उन लोगों के पास इतना शस्त्र नहीं था कि वो लड़ पाते। तो वहाँ की जो औरतें थी उन्होंने बहुत ही, क्या कहते हैं, एकदम बहुत ही एकदम वैसा आइडिया आज तक दिन, ना, कोई भी युद्ध में किसी, किसी ने ऐसा आइडिया नहीं अपनाया था, उन्होंने ऐसा आइडिया अपना, अपनाया। वहाँ की स्त्रियों ने क्या किया, દોરાવાના આદેશથી કિલ્લા પર ચડ ઘર ના ઘરાઘર ગોળા છૂટવા માંડ્યા. ठीक है, वो लोग जो तोप से गोले बरसा रहे थे उस किले के अंदर, ठीक है, दोरावान के कहने पे, ठीक है। तो वहाँ की जो अतिथि उन्होंने क्या किया, देखो ये વાઘેર સ્ત્રીઓએ પોતપોતાના ઘર રહેલા ગાદલા પલાળીને ભીના કર્યા અને તેના દ્વાર તોપ ગોળાને ઠંડગાર કરીને યુદ્ધમાં મદદ કરી। ठीक है, सुना है ऐसे कभी कुछ आपने? नहीं ना। इनने क्या किया कि वो जो गोले उन्होंने बरसा रहे थे, उन्होंने जो उनके जो गद्दे थे, जो भी ना चटाई या ना अपने जो चादर कहते हैं, Gujarat में जो गादला कहते हैं, वो जो भी गादला थे उन्हें भींगा करके उसके अंदर ना जो गोले थे, जो गर्म गोले थे, उसको ठंडा कर दिया। अब जो गोले होते हैं वो ठंडा होने के बाद नहीं फटते, ठीक है, वो जो गोले होते हैं एक बार उसे ठंडे कर ठंडा कर दिया जाए तो वो नहीं फटता, ठीक है। तो उन्होंने उस चादर के अंदर, उस गादले के अंदर वो अपना ना जो गोले थे वो पकड़ के उसको ठंडा कर दिया तो वो फूटे नहीं। तो किले के अंदर जितने भी गोले बरसाए जा रहे थे, तो जितनी भी स्त्री थी, कौन सी स्त्री, वाघेर, ठीक है, ये नाम याद रखना है, तो वाघेर स्त्री मतलब कि उस किले के अंदर जो आते हैं ना कि पटेल, वाघेर, ये रहा है वाघेर, ठीक है, जो ना पटेल लड़कियाँ या तो फिर ना ना पाटीदार, तो वैसे ही वाघेर जो स्त्री थी उस किले के अंदर वाघेर वो थी, ठीक है। तो वाघेर स्त्री वो क्या कही, उन्होंने क्या किया, उसको गोले को ठंडा कर दिया। अब अब गोले ठंडा होने के बाद फिर वहाँ के उनके जो ना वहाँ पे जो भी आदमी थे, जो भी सेना थी किले के अंदर, उन्होंने वही गोले का यूज़ करके सामने ब्रिटिशर्स को फेंका, ठीक है। क्योंकि ठंडा हो चुका था, अगर उसको वापस फेंकते वो तो वो वापस उन पर फूट ही जाता। और इस प्रकार फिर उन्होंने अपनी जान पे जान पे ना जान की रक्षा परवाह ना करते हुए भी उन्होंने उनकी जो स्त्री थी उन्होंने सारे गोले को पकड़ पकड़ के ठंडा किया और फिर उसे एक भी अभी अंडा फूटने नहीं दिया, ठीक है। इसीलिए जो उनको है कि संग्राम दरमियान, इसलिए जो उन्हें है उन्हें ना झांसी की रानी भी कहा जाता है, Gujarat की झांसी की रानी। तो वाघेर स्त्री को ना झांसी की रानी भी कहते हैं कि ना लक्ष्मीबाई ऑफ Gujarat, ठीक है। तो ऐसा पूछे कि जो लक्ष्मीबाई ऑफ Gujarat कौन है, तो वो कौन आता है, वाघेर स्त्री, ठीक है। तो उन्हें ही कहा जाता है कि लक्ष्मीबाई ऑफ Gujarat कहा जाता है, ठीक है। लक्ष्मी लक्ष्मीबाई ऑफ Gujarat, क्यों लक्ष्मीबाई ने भी अपने पराक्रम से ब्रिटिशर्स के होश उड़ा उड़ा उड़ाए थे और इन्होंने भी अपने पराक्रम से ब्रिटिशर्स के होश उड़ाए थे। ऐसा उस टाइम पे किसी ने नहीं किया था कि हाँ कि गोलों को ठंडा करके हम इसे वापस यूज़ कर भी सकते हैं, वो उस टाइम पे सिर्फ इनके ही दिमाग में आया था, ठीक है। उसके बाद ये तो Gujarat की बात हुई, ठीक है। अब जो ना संग्राम जो चालू हुआ था वो अंत, उसका अंत कैसा है उसके बारे में चलते हैं, ठीक है। तो उसका अंत क्या था, क्या हुआ उसका अंत, ठीक है, वो देखते हैं एक बार। तो उसमें हुआ कि revolt 10 मई को स्टार्ट हुआ था, ठीक है, 10 मई को स्टार्ट हुआ था, लेकिन कोई कोई जगह अलग जगह पे स्टार्ट हुआ था, पर दस मई, इकतीस मई के स्टार्ट होने के दस मई पे स्टार्ट हो गया था हर जगह, सब जगह अलग अलग तारीख पे हुआ था, पर दस में एक जो तारीख है कि हाँ इस टाइम में सबको मिल गया था कि हाँ अभी हमें Revolt करना ही है। लेकिन दो महीने के अंदर ही जो ब्रिटिश थे उन्होंने इस इस, इस ये जो संग्राम था उसको दबा दिया, कि इसको अपने काबू में कर लिया। कैसे अंग्रेज़ों को जो जो सैनिक थे वो इंग्लैंड, ईरान वगैरह से उनको ना जो शस्त्र मिला, सैनिक मिले, ठीक है। तो उसके बाद फिर उनके पास सैनिकों की कमी नहीं हुई, उनके पास शस्त्रों की कमी नहीं हुई। फिर એના 1857 દસમી મે સંગ્રામની શરૂઆત થઈ હતી, પરંતુ ઈસ અઠ્ઠાર સત્તાવનના જૂન મહિના અંતે અંગ્રેજો પાસે બનારસ અને અલાહાબાદ પુનઃ આવી ગયા હતા। मतलब जहाँ पे जहाँ पे Revolt करके जो इन्होंने ब्रिटिशर्स को हराया था, वहाँ पे यहाँ पे दो महीने के अंदर ही ब्रिटिशर्स ने वापस अपना कब्जा पा लिया था, ठीक है। फिर સરકાર દ્વારા અઠારમી એપ્રિલે 1859ના રોજ તાત્યા ટોપેને ફાંસી આપવામાં આવી, ठीक है। तो तात्या टोपे जो पकड़ा गए थे उन्हें भी अठारह अप्रैल को फांसी दे दिया था, लेकिन सब कहते हैं, जो इतिहासकार है वो कहते हैं कि तात्या टोपे के बजाय उस दिन किसी और को फांसी दी गई थी और तात्या टोपे उसके बाद नवसारी आके रहने लग गए और फिर उनकी जो मौत हुई वो भी नवसारी में हुई। अब वो कहानी कितनी सच है वो किसी को पता नहीं है, ठीक है। तो अगर रिकॉर्ड्स में देखें तो कहा जाता है कि तात्या टोपे जो है उन्हें ना अंग्रेज़ों ने ना उनकी बजाय किसी और को फांसी दे दी थी और वो नवसारी में रहने लगे थे। उनका जो अंतिम दिवस था वो नवसारी में ना होने का वो मान्यता है। फिर फिर जो अब अंत ऐसे हुआ, अब देखते कि अपना जो Revolt था स्टार्ट अच्छा Revolt था, जो संग्राम था उस वो क्यों फेल हुआ, संग्राम की जो निष्फलता थी वो क्या थी, संग्राम की निष्फलता, ठीक है। संग्राम ये अगर मैं कहता हूँ अगर इस टाइम पे संग्राम अगर ना सफल हो जाता ना, सफल हो जाता तो अंग्रेज 1857 से ही अपने भारत देश को छोड़ के चले गए होते, पर ये निष्फल हो गया। उसी कारण जो 1947 नब्बे साल बाद फिर जाके हमें आज़ादी मिली। अगर ये उस टाइम पे मिल गई होती तो अब आज हम नब्बे साल आगे होते, क्योंकि अगर हम नब्बे साल आज़ादी मिल गई होती हमें पहले ही, तो आज हम नब्बे साल और आगे होते और सबसे बड़ी सुपर पावर होते अमेरिका से भी ऊपर। पर अफसोस ये जो संग्राम था वो निष्फल रहा। निष्फल रहा क्यों रहा? क्योंकि जहाँ पे अब कोई कोई जगह था जहाँ पे ताकत कम थी भारत की, कहीं कहीं था जहाँ पे भारतीय सैनिक की ताकत ज़्यादा थी, तो जहाँ पे कम ताकत थी वहाँ पे ना समय समय पे शस्त्र नहीं आए, समय पे सैनिक नहीं आए। तो जहाँ पे ना ओછી તાદાદ थी लोगों की, ઓછી सैनिकों की तादाद थी, ઓછે શસ્ત્ર थे, तो वहाँ ब्रिटिशर्स ने पहले हमला करके उसे अपने कब्जे में कर लिया, ठीक है। જ્યાં તાકાત ઓછી પડતી ત્યાં વધારાના નવી તાકાત શસ્ત્રો અને સૈનિકોના સ્વરૂપમાં સહાય પહોંચાડવા પહોંચાડવાની વ્યવસ્થા નહીં હતી। वो व्यवस्था थी नहीं, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने सारे जो भी रास्ते थे सब रोक रखे थे उन्होंने, कि उन्हें भी पता चल चुका था कि हाँ ये ऐसा होने वाला है। और उनकी सहायता करने का भी कोई व्यवस्था नहीं थी कि अगर यहाँ पे कम पड़ गया तो हम कैसे इससे और शस्त्र और सैनिक देंगे। दूसरा है कि સંગ્રામના ઉગ્ર સ્વરૂપ માટે ભાગે ઉત્તર ભારતના કેટલાક વિસ્તારો પૂરતું મર્યાદિત હતા. ठीक है, फिर दूसरे कारण है कि जो મોટા ભાગના સમાજ સુધારકો સીધા કે આડકતરી રીતે સંગ્રામમાં જોડાયા ન હતા. ठीक है, जो उस टाइम में बहुत बड़े जो ना समाज सुधारक थे वो एक साथ इस, इस युद्ध के अंदर नहीं आए। ठीक है, जैसे देखा कि कभी Gujarat में कहीं चालू हुआ, कानपुर में अलग चालू हुआ, मंगल पांडे ने पहले ही रिवॉल्ट चालू कर दिया था, संग्राम चालू कर दिया था। तो जितने भी समाज सुधारक थे उन्होंने अच्छी तरह इसमें वो जोड़ा ही नहीं थे, उनके फुल टू प्लानिंग प्लानिंग हम कहते हैं ना कि कोई भी संग्राम को सक्सेसफुल होने के लिए प्लान होना चाहिए। जैसे उरी हमने देखा सर्जिकल स्ट्राइक, तो उसके लिए उन्होंने जो सर्जिकल स्ट्राइक किया तो कितना प्लान के साथ किया था कि हाँ हम ऐसा करेंगे, उसके बाद ये करेंगे, उसके बाद ये करेंगे। तो कोई भी योजना जब प्लान के साथ किया जाता है तब भी वो सफल होती है। ठीक है, तो और ये था कि જે બતાવે છે કે સંગ્રામને ચેતનાથી ઉભરતા શિક્ષિત વર્ગના ટેકો મળ્યો ન હતા। जो समाज सुधारक थे उन्होंने आधे लोगों ने हिस्सा लिया नहीं, आधे लोगों ने अलग तरीके से हिस्सा हिस्सा लिया। तो उस टाइम पर शिक्षित वर्ग था जो, तो उनके जो यही है कि उनको ये जो वो उनके सामने टिक ही नहीं पाए। ठीक है, फिर ये है कि जो उस टाइम जो सिख थे, सिख और गुरनाथ गुरखाओ, ठीक है, सिख और गुरखाओ वो उस टाइम पे अंग्रेज़ों के साथ थे। ठीक है, 1857 में जो सिख थे, क्योंकि महाराजा रणजीत सिंह की दोस्ती थी ब्रिटिशर्स के साथ, क्योंकि उस समय बहुत पावरफुल रूलर थे वो, शासक थे, हमने लास्ट वीडियो में देखा था। तो ब्रिटिशर्स ने उन पर कभी कोई हमला किया नहीं था, उनसे कभी कोई दुश्मनी की नहीं थी। तो जो सिख और गुरखा थे वो उनके पक्ष में थे, अंग्रेजों के पक्ष में थे। ठीक है, दूसरा कारण क्या था, સંગ્રામમાં લશ્કર, શસ્ત્રો, સેનાપતિ સરખામણી અંગ્રેજો ચડ્યા હતા। ठीक है, जो भी शस्त्र थे वो सब में जो अंग्रेज थे वो भारत से ज़्यादा काबिल, जो ज़्यादा अच्छे साबित हुए। ठीक है, उनसे कुछ ही बहुत बेहतर शस्त्र ब्रिटिशर्स के पास थे। ठीक है, फिर जो જુદા જુદા આગેવાનો ભારતમાંથી અંગ્રેજોને હરાવવાના બદલે પોતે ગુમાવેલ સત્તા પાછા મેળવવાના આશાથી લડતા હતા, તેથી તેઓ અન્ય માટે કે સમૂહ માટે લડ્યા નહીં। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कि सबसे बड़ी वजह तो यही थी कि जो भी उस टाइम पे, क्योंकि अंग्रेज सरकार ने सबका राज्य छीन लिया था एक एक करके, तो जो भी लड़ रहा था वो अपने राज्य को वापस लेने के लिए लड़ रहा था, वो अकेले अकेले लड़ रहे थे, कोई भी समूह में नहीं लड़ रहा था कि नहीं हमें पूरे भारत से अंग्रेजों को हराने का है। उनका खाली लक्ष्य यही था कि हमें खाली अपने राज्य में से अंग्रेजों को हराने का है, भले ही दूसरे राज्य में अंग्रेज हो कि नहीं हो। पर उन्हें यही समझ नहीं था कि अगर वो अपने राज्य से हटाते तो ब्रिटिशर्स अंग्रेज फिर कभी ना कभी दोबारा हमला कर ही देते उन पर। तो ये जो भावना थी कि नहीं हमें भारत से अंग्रेजों को हराने का है, वो इस संग्राम में नहीं थी, और वही सबसे बड़ा कारण था इस संग्राम के निष्फलता का। ठीक है, फिर है कि અંગ્રેજે પાસેથી સત્તા પાછા મેળવવાનો મૂળ ધ્યેય સંગ્રામમાં નિષ્ફળ ગયો છતાં તેઓ કેટલાક યોગ્ય પરિવર્તક પરિણામો પ્રાપ્ત થયા હતા। ठीक है, भले ही जो कह सकते हैं कि ये जो था कि जो परिणाम और ना जो जो वो जो निष्फल हो गया, लेकिन कोई भी चीज़ होती है तो उससे हर चीज़ की दो, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, छप्पा या कांटा, हेड या टेल्स। तो वैसे ये संग्राम के भी दो रूप थे, दो पहलू थे कि वो खराब तो हुआ, निष्फल तो हुआ, लेकिन उससे कोई हमें कुछ अच्छी चीज़ें भी चालू हुई, कुछ अच्छा भी हुआ। ठीक है, अब वो क्या था, उसका असर क्या हुआ, अब वो निष्फल तो हो गया, अब अंग्रेज़ों का पता तो चल गया कि हाँ अब ये लोग लड़ सकते हैं। अब अभी तो इन्होंने खाली अपने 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 राज्यों के लिए लड़े, वो दिन दूर नहीं जब ये सब मिलके पूरे देश के लिए लड़ेंगे और हमें भगा देंगे। तो वो अंग्रेज़ों को पहले से ही दिखने लग गया कि नहीं अभी हमें कुछ करना पड़ेगा। तो वही संग्राम के बाद उन्होंने एक जो उसका असर हुआ वो हम देखते हैं। ठीक है, तो उसका जो परिणाम थे वो बहुत ही अच्छे परिणाम थे। जैसे कि जो कम भारत था, भारत के जो उस टाइम पे जो एलिजाबेथ रानी ने, जो इंग्लैंड की महारानी थी, उसने जो ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी, वो जो फर्स्ट में सोलह सौ सोलह सौ में, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी कब बनी थी, सोलह सौ में। तो जो कंपनी के राज्य में था उस टाइम पे भारत, जो भारत में जिसका राज्य था वो ईस्ट इंडिया कंपनी का था। तो कंपनी को हटा के रानी एलिजाबेथ ने वो राज जो इंडिया का शासन था वो अपने हाथ में ले लिया। ठीक है, अपने हाथ में ले लिया। उन्होंने क्या किया कि जो अब वो खुद इंग्लैंड से चलाती थी भारत को, कंपनी का रोल बंद कर दिया गया था इंडिया में। फिर दूसरा क्या हुआ कि ભારતમાં કંપની શાસન અંત આવ્યો અને ભારત બ્રિટિશ રાજના સીધા શાસન નીચે આવ્યો। जो ब्रिटिश के जो राजा थे उनके डायरेक्ट नीचे इंडिया का शासन होने लगा, मतलब कि उन्होंने डायरेक्ट इंडिया को अपने नीचे ले लिया कि वो जो कहते वहाँ से वही इंडिया में होता। फिर जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो मनमानी करती थी फिर वो बंद हो गए। उसके बाद કે દેશી રાજ્યોના આંતરિક બાબતોમાં દખલગીરી કરવાનું બંધ કરવામાં આવ્યું। ठीक है, जो ये था कि अंग्रेज़ों ने हर जगह हर राज्य में अपने अपने एक आदमी को बैठा दिया था, तो वो भी फिर उनके जो अंदरूनी मामले थे उसके अंदर जो अंग्रेज सरकार थे उन्होंने फिर छेड़छाड़ी करनी बंद कर दी। जाहिर सी बात है, अगर दो जगह आप आप कोई दूसरे फैमिली के अंदर आप अपनी नाक डालोगे, आप अपनी बात करोगे, तो वो तो फिर आपको झगड़ा हो ही जाएगा ना। वो आपसे झगड़ा कर ही देगा कि वो कहेगा ना कि भाई तू कौन होता है मेरे बीच में बोलने वाला। डायलॉग सुने ही होगा मूवी के अंदर, कहते हैं ना कि तू कौन होता है बाप बेटे के बीच में बोलने वाला। ठीक है, तो वही उस टाइम पे था कि तू कौन होता है हमारे राज्य में बोलने वाला। तो उस टाइम पे फिर अंग्रेजों ने ये जो उनकी जो आदत थी वो उन्होंने बंद कर दी। ठीक है, फिर उसके बाद कि દેશી રાજ્યોના આંતરિક બાબતોમાં દખલગીરી કરવાનું બંધ કરવામાં આવ્યું, ये तो हमने देख ही लिया। ठीक है, उसके बाद फिर हिंदी સૈનિકોને પગાર ભથ્થા અને સગવડો વધારવામાં આવ્યા। ठीक है, उस टाइम पे इंडियंस को सिर्फ साठ रुपये मिलते थे, ठीक है, एक महीने का, और ब्रिटिशर्स को उसके सामने एक सौ डेढ़ सौ रुपया मिलता था। ठीक है, तो देखो संग्राम के पहले उन्हें सिर्फ साठ रुपये मिलते थे जो भी इंडियन सोल्जर थे। ठीक है, और जो भी जो अंग्रेज़ों के सैनिक थे उन्हें डेढ़ सौ रुपये मिला मिलता था। कितना गुना देखो, सिर्फ साठ रुपये एक जगह देखो और एक जगह डेढ़ सौ रुपया देखो, बीस गुना ज़्यादा इनको रुपये मिलता था अंग्रेज़ों को। तो उस टाइम और ना सारे हिंदू, जो हिंदू सोल्जर्स थे उन्हें अंग्रेज़ों को सलाम भी करना पड़ता था, वो भी अलग बात थी। और जो हर छः सैनिक पे एक अंग्रेज़ का सैनिक होता था, ठीक है, जो एक है वो अंग्रेज़ सैनिक है और छः इंडियन सैनिक, ठीक है। तो जो ये एक अंग्रेज़ सैनिक होता था वो इनका हेड होता था, जो भी ऊपर के जो पोस्ट थे, जो भी महत्वाकांक्षी जो ना पद जो कहते हैं सेना के अंदर थे, वो सब अंग्रेज़ों को मिले थे। और जो भी सैनिक थे जो युद्ध के लिए होते थे वो सब इंडियंस को उन्होंने रख दिया था, ठीक है। उसके बाद अंग्रेज अंग्रेज सरकार ने भारत પ્રત્યેની નીતિમાં ફેરફાર કરવાની ફરજ પડી, ठीक है। जो नीति उन्होंने आजमाई थी, जो कूटनीति उन्होंने अपनाई थी शासन करने की, तो वो भी अंग्रेजों ने चेंज कर दी, ठीक है। उसके बाद ભારતમાં લોકોમાં રાષ્ટ્રવાદની ભાવના ઉત્પન્ન કરવામાં આ સંગ્રામનો પ્રેરણા પૂરી પાડી, ठीक है। ये सबसे बड़ा परिणाम था, असर था जो हुआ कि अब लोगों को पता चल गया कि अब अकेले अकेले लड़ने से कुछ नहीं होगा, जब तक हम एक साथ मिलके नहीं लड़ेंगे तब तक हम अंग्रेज़ों को हरा नहीं पाएंगे। वो सबसे बड़ी भावना उस टाइम पे सबके हृदय के अंदर जागृत हो गई थी, ठीक है। और उसके फिर नब्बे साल बाद इंडिया को आज़ादी मिली, ठीक है। वो जो हम कहते हैं ना कि पहाड़ चढ़ना होता है तो अगर आप सब पहला कदम रखोगे ही नहीं तो आप पहाड़ पे कैसे चढ़ोगे? तो आपको पहाड़ पे चढ़ना, फतेह हासिल करना है, ऊपर मंदिर पे जाना है तो आपको सीढ़ियाँ तो चढ़नी पड़ेगी ना। जब तक आप पहले सीढ़ी नहीं चढ़ोगे तब तक आप आखिरी सीढ़ी नहीं पहुँच पाओगे आखिरी सीढ़ी पे। तो यही वो जो पर्वत फतेह हासिल करने का पहला स्टेप था, पहली सीढ़ी थी, और पहली सीढ़ी से ही हम चलते चलते हम आखिरी सीढ़ी पे पहुँचते, ठीक है। तो अगर हम पहले सीढ़ी पे चढ़ ही नहीं पाएंगे तो हम आखिरी सीढ़ी पे कैसे पहुँचेंगे? तो यही पहली सीढ़ी थी जो 1857 का संग्राम, जिसने फिर नब्बे साल बाद फिर भारत को फिर आज़ादी मिली, ठीक है। तो समझ में आया कि ये 1857 का संग्राम क्यों चालू हुआ, कैसे चालू हुआ, कब चालू हुआ, इसका अंत कैसे हुआ और इसके परिणाम। तो ये हमने पांच चीज़ डिस्कस की। क्या क्या कि ये क्यों चालू हुआ था, तो आर्थिक कारण थे, सामाजिक कारण थे, ठीक है। फिर ना क्यों ना क्यों चालू हुआ, क्योंकि वो जो बीफ की जो कारतूस जो किसका बना था, डुक्कर और गाय के मांस का, तो दोनों में हराम है, हिंदू मुस्लिम दोनों दोनों धर्मों में, तो इसकी वजह से चालू हुआ। फिर दिल्ली में बहादुर शाह जफर, कानपुर में नाना साहेब पेशवा, तात्या टोपे, बिहार में कुंवर सिंह, Gujarat में गणपतदास पटेल, ठीक है, ये सब झांसी में रानी लक्ष्मीबाई, फिर वाघेर वुमेन जो वाघेर स्त्री थी उन्हें Gujarat की लक्ष्मीबाई कहा जाता है। ये सब जो थे कुछ कुछ राज्य में जिन्होंने चालू करा संग्राम। इसका अंत कैसे हुआ, ब्रिटिशर्स ने फिर दो महीने के अंदर ही वापस जहाँ जहाँ पे भी उनको नुकसान हुआ था उसको अपना लिया। और इसके परिणाम क्या निकले कि जो कंपनी शासन था वो नहीं होके अब वो डायरेक्ट ताज के नीचे आ गया, मतलब कि ब्रिटिश जो महारानी थी एलिजाबेथ के नीचे आ गया ये भारत। फिर अंग्रेज़ों ने दखल देरी करना बंद कर दिया अंदरूनी बात, राज्य के अंदरूनी बातों में, फिर अपनी नीति चेंज कर दी। और सबसे बड़ा क्या फ़ायदा हुआ कि भारत के लोगों के अंदर राष्ट्रवाद, जो उस टाइम पे राष्ट्रवाद जो नहीं था संग्राम के अंदर, संग्राम के अंदर सब राज्य अपने अपने अकेले अकेले राज्य के लिए लड़ रहे थे, वो भावना चेंज हो गई किसमें, राष्ट्रवाद की भावना में, ठीक है। तो मैं करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। अब कोई भी डाउट हो तो पूछ लेना, ठीक है, मेरे को बिना शर्माए, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो में हम फिर सेकेंड सेमेस्टर का फर्स्ट चैप्टर करेंगे, ठीक है। इससे हमारा फर्स्ट सेमेस्टर खत्म हो गया, ठीक है, एट स्टैंडर्ड का। सोचो स्कूल चालू नहीं हुई और आपने एक सेमेस्टर ख़त्म भी कर दिया, है ना। अब आपके टीचर कभी कोई समझाएंगे तो आपको तो पहले से ही देखा होगा, आपने आपको पहले से समझ में आ चुका होगा, तो कोई सवाल भी पूछे तो आप डायरेक्ट उसका जवाब दे सकते हो। फिर आपके दोस्तों के अंदर भी आपकी इज्जत बढ़ जाएगी, है ना, ठीक है। थैंक यू मत कहना मेरे को। चलिए तो मिलते हैं बाद में।